लो ओके, तो आज की क्लास जो है वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। मैं आपको बताऊं ये बहुत इंपॉर्टेंट है जीओसी का ये, हालांकि ये जीओसी के हम करीब करीब बीच में आ चुके हैं क्योंकि हमारा जीओसी का जनरल Organic Chemistry का लेक्चर 15 है, तो उससे पहले हमने बहुत सारा डिस्कशन आप सोच सकते हैं कर लिया है। बट आज की हमारी ये क्लास है जीओसी का one of the most important class है। मैं आप सभी से ये जरा बता दूं, तो अपने माइंड में क्लास की शुरुआत में ये बिठा लीजिएगा कि जीओसी खुद ही आपका 25 क्लासेस तक अराउंड चलने वाला है और उस 25 क्लासेस में से ये one of the most important lecture होगा आज का, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं stability of carbanions, negative charge की स्टेबिलिटी। देखिए Carbanion तो उसका एक सेक्शन है, Carbanion का मतलब carbon पर negative charge, तो उसकी स्टेबिलिटी क्या होगी ये तो हम लोग बातचीत करेंगे ही, और शायद ये भी बात करेंगे कि अगर negative charge carbon पर ना होकर अलग-अलग एटम पर आ जाए तो उस कंडीशन में हम negative charge की स्टेबिलिटी कैसे पता करते हैं। एक बात और माइंड में रखिएगा कि negative charge की स्टेबिलिटी से ही आप बात कर पाओगे यहां पर एसिडिक और बेसिक स्ट्रेंथ की। जब हम आगे बढ़ेंगे जीओसी में और जनरल Organic Chemistry में तो compare acidic and basic strength, इस जैसे कुछ क्वेश्चंस होंगे। एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन, बिना Carbanion स्टेबिलिटी और negative charge stability comparison के आप वो नहीं कर पाओगे। और फिर रिएक्शन मैकेनिज्म में भी आप देखेंगे कि बहुत ज्यादा एप्लीकेशन है। सो बेटर कि हम लोग इसके लिए प्रिपेयर्ड रहें आज की क्लास के लिए, कि बहुत जरूरी है। सो हेडिंग डालते हैं स्टेबिलिटी ऑफ carbanions, और शुरुआत करेंगे इस बात से कि carbanions भी कैसे बनेंगे। Carbanions भी तब बनेंगे जब वहां पर आपका बॉन्ड का ब्रेकिंग हेट्रोलिटिक मैनर में होगा। तो जरा लिखिएगा, कुछ छोटी-छोटी बातें नोट करो। देखिए पहला पॉइंट यहां पर लिखा हुआ है कि फॉर्म्ड बाय हीट्रोलिसिस। हीट्रोलिसिस का मतलब ये बॉन्ड जब आर की तरफ लेट से टूट गया। कंफ्यूज मत होना, ये एक्स हैलोजन नहीं है, ये मत सोचना कि एक्स की जगह क्लोरीन है या ब्रोमीन है। एक्स मतलब कोई एक ग्रुप है जो यहां से निकल के जाएगा और बॉन्ड जो है आर के तरफ टूटेगा तो आपको मिलेगा यहां पर Carbanion। अच्छा, Carbanion का मतलब क्या है? Carbon के लास्ट में ऑलरेडी चार इलेक्ट्रॉन होते हैं और नेगेटिव का मतलब एक और इलेक्ट्रॉन पांचवा भी मिल गया। भाई carbon पर चार इलेक्ट्रॉन तो पहले ही से रखा हुआ है और एक इलेक्ट्रॉन उसने ऑन गेन कर लिया, तो साहब उसके पास electrons का नंबर कितना हो गया? फाइव। पांच में से वो जनरली तीन बॉन्ड बना लेगा और एक बचेगा उसके पास लोन पेयर।
तो आप देख सकते हैं कि तीन बॉन्ड जब बनाएगा तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि जब तीन बॉन्ड बनेंगे तो छह तो ये हो जाएंगे और एक इलेक्ट्रॉन पेयर रहेगा। तो आपका जो Carbanion है उसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 रहेगा, और चूंकि बॉन्ड पेयर तीन और लोन पेयर एक है तो पिरामिडल, जैसे अमोनिया नहीं होता है कि नाइट्रोजन से तीन बॉन्ड बने हैं और एक लोन पेयर है नाइट्रोजन पर, तो वैसा ही Carbanion होगा दिखने में, कैसा, पिरामिडल शेप। तो ये देखो बातें यहां पर लिखी हुई हैं कि sp3 है, पिरामिडल है, बॉन्ड एंगल 160 डिग्री है, आखिरी शेल में 8 electrons मतलब ऑक्टेट कंप्लीट है, बॉन्ड पेयर तीन, लोन पेयर एक और unpaired electron zero, bond pair three, lone pair one, unpaired electron zero, तो डायामैग्नेटिक होगा। एक लेविस बेस या न्यूक्लियोफाइल है, जैसे कार्बोकैटायन हमारा होता है इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीसी, या लेविस एसिड जो इलेक्ट्रॉन पेयर ले सकता है, वैसे ही जो Carbanion है वो एक लेविस बेस होता है, क्योंकि ऑक्टेट कंप्लीट है और उसके पास जरूरत से ज्यादा पैसा है, मींस एक लोन पेयर है, तो जिसका कि वो डोनेशन करेगा, तो या तो आप कह लो वो लेविस बेस है या फिर कह लोगे साहब वो एक न्यूक्लियोफाइल है, क्योंकि शायद हमें पता है पहले से कि न्यूक्लियोफाइल का मतलब इलेक्ट्रॉन डोनर स्पीसीज। फाइन। अच्छा, अब अगर इसकी स्टेबिलिटी की हम लोग बातचीत करें, जरा समझो बात को, देखिए इसकी स्टेबिलिटी की बात करें तो आप खुद ही जरा सोचो कि कार्बोकैटायन, जो हम पीछे के लेक्चर्स में बात कर चुके हैं, कार्बोकैटायन के पास पैसा कम होता है तो उनको देने वाला उनकी स्टेबिलिटी बढ़ाएगा। कार्बोकैटायन और फ्री रेडिकल दोनों का जो झोली है वो खाली है, भिखारी है, तो उनको अगर आप पैसा दोगे तो उनकी स्टेबिलिटी बढ़ेगी। लेकिन Carbanion जो है उसके पास पैसा बहुत ज्यादा है, ऑक्टेट पूरा है, अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो ये बताओ जरा सोच के तुम लोग कि इसका जो दुख है, मतलब इसका जो नेगेटिव चार्ज है जिसके कारण ये दुखी होगा, कम स्टेबल होगा, इसका दुख कौन दूर करेगा? जो इससे पैसा छीन लेगा या जो इसको पैसा और दे देगा, मींस इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। तो मुझे लगता है मुझे आप सभी लोगों का जवाब मिल रहा है और आप सारे लोग मैं देख पा रहा हूं कि सही आंसर दे रहे हैं कि कैसा ग्रुप होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग। तो लिख डालिएगा कि stability proportional to electron withdrawing group, यहां विड्रॉइंग होना चाहिए, withdrawing proportional to electron withdrawing group and inversely proportional to electron donating group.
तो कार्बोकैटायन के रेस्पेक्ट में एक मुख्य डिफरेंस, मेन डिफरेंस यही है कि यहां जो पैसा छीनेगा वो स्टेबिलिटी को बढ़ाएगा, जो नेगेटिव चार्ज को विड्रॉ करेगा वो स्टेबिलिटी को बढ़ाएगा, और जो पैसा और देगा तो उसके नेगेटिव चार्ज को बढ़ाएगा तो स्टेबिलिटी घटाएगा। तो मैं चाहता हूं आप लोग एक बार जरा जल्दी से ओके करो कि ये क्लियर हुआ आपको और आपने लिख लिया है। चलिए बताइए, ठीक है। और इतना मुश्किल नहीं है, इतना मुश्किल नहीं है, क्योंकि हमने इससे पहले करीब जीओसी के चौदह लेक्चर, फोर्टीन लेक्चर्स हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। दैट मीन्स कि डेफिनेटली हमें बहुत सारी चीजें आती हैं। तो मैं आगे बढ़ूंगा और बात करेंगे sequence rules to compare stability. चलो हेडिंग डालो कि कौन से सीक्वेंस रूल फॉलो करने हैं स्टेबिलिटी कंपैरिजन के लिए। ध्यान रखना, कार्बोकैटायन और फ्री रेडिकल में भी मैंने सीक्वेंस की ही बात की है कि कौन सा फैक्टर बिगर है, कौन सा फैक्टर जो है वो लेस इफेक्टिव है। तो यहां भी कार्बोकैटायन के जैसा सबसे पहला फैक्टर है एरोमेटिक नेचर। नोट करिए, मतलब जब भी कंपेयर करिएगा तो ध्यान रखिएगा कि जो एरोमेटिक कार्बोकैटायन है वो मोस्ट स्टेबल है। आप देख सकते हो कि ये कार्बोकैटायन एरोमेटिक है, इसके पास पाई इलेक्ट्रॉन का नंबर सिक्स है, तो ये हकल्स रूल मतलब four N plus two rule को फॉलो कर रहा है, इसलिए हम कह सकते हैं कि आपका ये एरोमेटिक कार्बोकैटायन है। क्लियर हुई बात? चलिए और आगे बात करते हैं। नेक्स्ट, अगले नंबर पर है डी ऑर्बिटल रेजोनेंस। समझिए बात को, आपको याद होगा कार्बोकैटायन में भी सबसे पहले एरोमेटिक कैरेक्टर, फिर back bonding, then resonance, then hyper conjugation, then उसके बाद आपका हाइब्रिडाइजेशन, देन इंडक्टिव इफेक्ट आता है। यहां भी सबसे पहले आपका आया क्या? एरोमेटिक नेचर, मतलब जो कार्बोकैटायन, कार्बेनाइन सॉरी एरोमेटिक है वो मोस्ट स्टेबल है। सेकंड नंबर पर है डी ऑर्बिटल रेजोनेंस। अब जरा समझो बात को, डी ऑर्बिटल रेजोनेंस क्या है? डी ऑर्बिटल रेजोनेंस का मतलब है कि आपके कार्बेनाइन के पास में एक ऐसा एटम जुड़ा है, जैसे मान लो क्लोरीन अगर जुड़ा हो, मान लो अगर मैं बात करूं C C L three minus की, अगर मैं बात करूं C C L three minus की, तो कार्बन का नेगेटिव चार्ज क्लोरीन के वैकेंट ऑर्बिटल में डिस्पर्स है, और क्लोरीन के कौन से वैकेंट ऑर्बिटल में डिस्पर्स है? तो क्लोरीन के वैकेंट डी ऑर्बिटल में। तो अगर हमारे कार्बेनाइन के साथ क्लोरीन जुड़ा हुआ है या सल्फर जुड़ा हुआ है या फास्फोरस जुड़ा हुआ है, समझिएगा बात को। अच्छा एक बात और ध्यान रखिएगा कि यहां पर जो एटम हो सकता है वो सल्फर, क्लोरीन और फास्फोरस ही हो सकता है।
या एल्यूमिनियम हो सकता है, क्योंकि इनके पास वैकेंट क्या होता है, वैकेंट डी होता है। हालांकि एल्यूमिनियम कभी आएगा ही नहीं इन डिस्कशन में, तो एल्यूमिनियम की बात नहीं करते हैं। सल्फर, क्लोरीन और फास्फोरस, क्योंकि एल्यूमिनियम के पास तो वैकेंट डी के साथ साथ वैकेंट पी भी होता है। तो मैं सल्फर, क्लोरीन और फास्फोरस की बात कर रहा हूं, क्योंकि इनके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है। कौन सा वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है? Three D. आप लोगों को एक बात और इंपॉर्टेंट याद दिला दूं कि मैंने कभी तुम्हें केमिकल बॉन्डिंग में, केमिकल बॉन्डिंग में बैक बॉन्डिंग पढ़ाते हुए एक्सप्लेन किया था कि इसमें बैक बॉन्डिंग में थ्री डी तो इन्वॉल्व हो सकता है, लेकिन फोर डी, फाइव डी ये सब बैक बॉन्डिंग में नहीं जाते हैं। मतलब पी ऑर्बिटल, अगर पी ऑर्बिटल जाता है बैक बॉन्डिंग में तो वो तो कोई भी हो सकता है, लेकिन डी ऑर्बिटल में मैंने समझाया है कि सिर्फ थ्री डी ही जाता है, फोर डी या फाइव डी नहीं। ओके करो, याद है कि नहीं आपको? ये मैंने केमिकल बॉन्डिंग में आप लोगों को क्लास 11 में एक्सप्लेन किया था। ओके, इसीलिए यहां पर तुम ब्रोमीन या आयोडीन जैसे एटम नहीं ले सकते हो। ब्रोमीन या आयोडीन जैसे एटम होंगे तो डी ऑर्बिटल रेजोनेंस नहीं होगा। डी ऑर्बिटल रेजोनेंस सिर्फ किसके साथ होगा? क्लोरीन, फास्फोरस या सल्फर के साथ। ओके, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, डी ऑर्बिटल रेजोनेंस और रेजोनेंस, इन दोनों को मैं एक साथ लेके चलना चाहूंगा। जरा ध्यान दो, यहां पर तुम्हारे पास तीसरे नंबर पर आता है सीक्वेंस में एलाइल या बेंजाइल कार्बेनाइन, जिनमें सिंपल रेजोनेंस है, जिसमें सिंपल रेजोनेंस है। तो पहले नंबर पर क्या चेक करना है? एरोमेटिक नेचर। सेकंड नंबर पे क्या चेक करना है? D orbital resonance. Third number पे क्या चेक करना है? रेजोनेंस। लेकिन एक बात इंपॉर्टेंट है जो मैं चाहूंगा आप सारे लोग केयरफुली ध्यान दें, जरा सुनिएगा। एक और पॉइंट है यहां पर जो हमारे लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, और वो पॉइंट ये है, ध्यान दो, वो पॉइंट ये है कि नो डाउट हमारा d orbital resonance bigger factor है, लेकिन अगर मेसोमेरिक इफेक्ट आया, minus M effect is bigger than d orbital resonance and it is bigger than resonance. समझो बात को। जैसे अगर कभी ऐसा हुआ कि कार्बेनाइन को सी डबल बॉन्ड ओ के संपर्क में रखा जाए, सी सी एल थ्री माइनस लिया जाए, या फिर इसकी बात की जाए, जरा समझिएगा, कंफ्यूज मत होना। अगर तुम्हारा कार्बेनाइन, अच्छा एक बात बताओ, तुम लोगों को ये पढ़ा चुका हूं, ये नेगेटिव चार्जेस पाई के साथ जब रेजोनेट होगा और ये पाई बॉन्ड इधर टूटेगा तो तुम्हारा जो नेगेटिव चार्ज है जो कि अभी चींटी पर रखा हुआ है, ये पढ़ा चुका हूं, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पर, वो कहां चला जाएगा? हाथी पर।
तो मुझे जरा सोच के बताओ कि ये सी डबल बॉन्ड ओ कौन सा इफेक्ट लगा रहा है इस Carbanion पर, सोच के बताओ। ये जो सी डबल बॉन्ड ओ है ये इस Carbanion पर कौन सा इफेक्ट लगा रहा है, बताइए। यस बिल्कुल, कौन सा इफेक्ट लगा रहा है? माइनस एम इफेक्ट, क्योंकि वो मेसोमेरिक इफेक्ट से विड्रॉ कर रहा है। तो मेसोमेरिक इफेक्ट अगर लगा तो वो कार्बो Carbanion डी ऑर्बिटल रेजोनेंस से ज्यादा स्टेबल होगा और डी ऑर्बिटल रेजोनेंस वाला सिंपल रेजोनेंस से ज्यादा स्टेबल होगा। सिंपल रेजोनेंस का मतलब जिसमें carbon एटम्स से ही वो स्टेबलाइज हो रहा है। जैसे यहां पर अगर आप देखो तो चींटी की मदद जो है वो कौन कर रहा है? चींटी कर रहा है। दोनों carbon है, दोनों के ताकत इलेक्ट्रॉन संभालने की अच्छी नहीं है। So minus M effect dominates d orbital resonance and d orbital resonance dominates to simple resonance. चलो जल्दी से कंप्लीट करो, इंपॉर्टेंट पॉइंट था, जल्दी से आप यहां तक कंप्लीट करें। तो हम यहां पर जो सीक्वेंस बना रहे हैं उसमें सबसे पहले आएगा एरोमेटिक नेचर, देन आप एक प्रकार से कह सकते हो माइनस एम इफेक्ट और देन डी ऑर्बिटल रेजोनेंस, उसके बाद रेजोनेंस, अगले नंबर पर हाइपर कॉन्जुगेशन। और आपको अगर मैं याद दिला दूं तो हाइपर कॉन्जुगेशन Carbanions में हाइपर कॉन्जुगेशन नहीं होता है, इसलिए Carbanions में हाइपर कॉन्जुगेशन से स्टेबिलिटी कंपैरिजन हम नहीं करेंगे। Carbanions में हाइपर कॉन्जुगेशन से स्टेबिलिटी को कंपैरिजन आप नहीं करोगे, Carbanion हाइपर कॉन्जुगेशन में नहीं जाएगा। अगर किसी के माइंड में रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेशन आ रहा है तो मैं कहूंगा उससे दूर रहो तो अच्छा है। रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेशन हमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स नहीं देगा, इसलिए आप रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेशन की चर्चा यहां फिलहाल ना करें। ओके, अगले नंबर पर आता है हाइब्रिडाइजेशन। अच्छा, बड़ी सिंपल से बात है यार कि यहां तुम नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी चेक कर रहे हो, तो बड़ी सिंपल से बात है कि sp एटम पर नेगेटिव चार्ज ज्यादा स्टेबल होगा, उससे कम sp2 पे, उससे कम sp3 पे। क्यों? क्योंकि नेगेटिव चार्ज वहां ज्यादा स्टेबल होगा जहां इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वहां ज्यादा होगी जहां परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर ज्यादा है। सो होप कि आपको यह समझ आया, इसको आप लोग लिख लीजिएगा। और लास्ट पॉइंट में इंडक्टिव इफेक्ट। इंडक्टिव इफेक्ट में क्या है? Proportional to minus I, inversely proportional to plus I. और ये तो आप सारे लोग समझ रहे हो यार कि अगर Carbanion है तो बड़ी यार बेसिक सी बात है कि इलेक्ट्रॉन खींचने वाला स्टेबिलिटी बढ़ाएगा, तो माइनस आई से स्टेबिलिटी बढ़ेगी और प्लस आई से स्टेबिलिटी घटेगी।
तो मैं एक बार दोबारा समराइज करता हूं, इसको समझिए एंड then क्वेश्चंस ट्राई करते हैं। पहले कुछ जेईई मेन या मेडिकल लेवल के questions and then advanced level. हमारे सीक्वेंस में सबसे पहले aromatic carbanion most stable, then minus M effect जिसमें लगेगा वो, then d orbital resonance, then resonance, hyper conjugation apply नहीं करेंगे, then hybridization and then finally inductive effect. तो मुझे ओके करो आप लोग कि यहां तक आपको क्लियर है, तो मैं क्वेश्चंस पर आता हूं फिर। ओके, और ढेर सारा क्वेश्चन करेंगे तब हमें फाइनली क्लियर हो जाएगा डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस। तो शुरुआत करेंगे हम कुछ आ, पहले सिंपलर लेवल से और फिर धीरे धीरे हम क्वेश्चंस के लेवल को बढ़ाएंगे। तो ये हमारे सामने क्वेश्चंस हैं, इसको कॉपी पर नोट करें, सॉल्व करें, फिर मैं डिस्कस करता हूं आपके साथ क्वेश्चंस फॉर जेईई मेन और नीट लेवल। ओके, चलो शुरू हो जाओ। ये हमारे सामने करीब करीब आ, मैं आपको एट क्वेश्चंस शो कर रहा हूं, आठ क्वेश्चन, इनको लिखो और सॉल्व करो। ओके, तो यहां पर अगर मैं शुरुआत करूं पहले क्वेश्चन से, तो देखिए पहले क्वेश्चन में, फर्स्ट क्वेश्चन में एरोमेटिक कोई नहीं है, डी ऑर्बिटल रेजोनेंस या रेजोनेंस या मेसोमेरिक नहीं है, हाइपर कॉन्जुगेशन अप्लाई नहीं करोगे, ध्यान रहे, हाइब्रिडाइजेशन सेम है तो क्या बचा, इंडक्टिव। और आपको ध्यान है कि C H three group plus I, C D three plus I, C T three plus I, और सबसे ज्यादा प्लस आई कौन लगाता है? अगर प्लस आई की बात करें तो C S three, C D three, C T three में सबसे ज्यादा प्लस आई किसका है, सी टी थ्री का। तो फिर सी टी थ्री सबसे ज्यादा देगा और स्टेबिलिटी को कम करेगा, तो तुम्हारा आंसर हो जाएगा A more than B more than C. Hope आपको ये क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पर अगर आप देखो तो अगेन तुम यहां पर चेक कर सकते हो हाइब्रिडाइजेशन से, क्योंकि उसके पहले का कोई फैक्टर नहीं लगेगा, रेजोनेंस तक इसमें कुछ भी नहीं है। और हाइब्रिडाइजेशन के आधार पर ए से ज्यादा स्टेबल बी और बी से ज्यादा स्टेबल सी, ए से ज्यादा बी और बी से ज्यादा सी, क्योंकि सी में एसपी कार्बन है। क्वेश्चन नंबर थ्री जो कि बिल्कुल कॉमन था टू और थ्री, तो इसलिए थ्री को मैंने चेंज कर दिया था। यहां देखिए ये वन डिग्री Carbanion, ये टू डिग्री Carbanion, ये थ्री डिग्री Carbanion. अगर आप लोगों को याद हो तो कार्बोकैटायन और फ्री रेडिकल में, कार्बोकैटायन और फ्री रेडिकल जब हमने पढ़ा है तो उसमें सबसे ज्यादा स्टेबल थ्री डिग्री था, सबसे ज्यादा स्टेबल हमारा थ्री डिग्री कार्बोकैटायन था या फ्री रेडिकल था।
क्यों? क्योंकि 3 डिग्री में हाइपर कॉन्जुगेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा थे, अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा थे। लेकिन Carbanion में हाइपर कॉन्जुगेशन तो चेक नहीं करना है, इंडक्टिव चेक करना है, तो 3 डिग्री यहां सबसे कम स्टेबल होगा। कारण क्योंकि जो 3 डिग्री है वहां सबसे ज्यादा प्लस आई लगेगा, 3 डायरेक्शन से प्लस आई लगेगा, इसलिए आपका answer 1 degree more than 2 degree more than 3 degree. Question number 4 में नंबर ऑफ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के आधार पर ए से ज्यादा बी, बी से ज्यादा सी, सी से ज्यादा डी, क्योंकि यहां पर Carbanion 3 बेंजीन के साथ रेजोनेट होगा। भाई पीएच का मतलब बेंजीन है ना, तो यहां का नेगेटिव 3 बेंजीन से, यहां का नेगेटिव 2 बेंजीन से, यहां का नेगेटिव 1 बेंजीन से, तो लेफ्ट से राइट जाने पर नंबर ऑफ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बढ़ेंगे, इसलिए स्टेबिलिटी बढ़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, ये एग्जैक्टली 4 ही है, तो चलिए इस पर बात नहीं करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6, अगर आप लोगों ने देखा होगा तो यहां भी रेजोनेंस जैसा या back bonding, d orbital resonance, aromatic character कुछ नहीं है, हाइब्रिडाइजेशन भी नेगेटिव का सेम है, तो सिर्फ तुम्हारा आंसर किस इफेक्ट से आएगा, यहां पर जो ग्रुप जुड़े हैं उनके माइनस आई से। और अगर आप लोगों को याद होगा तो माइनस आई इफेक्ट सबसे ज्यादा सी में है, फिर ए में है और उसके बाद बी में है, तो आंसर है सी ए बी। NO2 का माइनस आई इफेक्ट ज्यादा है फ्लोरीन से और फ्लोरीन का ज्यादा है क्लोरीन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा अगले क्वेश्चन में यहां पर आपका एक फ्लोरीन माइनस आई लगा रहा है और यहां दो दो क्लोरीन लगा रहे हैं, बाकी कोई इफेक्ट तो लगेगा नहीं, हाइब्रिडाइजेशन भी सेम है, तो आंसर इंडक्टिव से ही आएगा। यहां दो क्लोरीन माइनस आई, यहां एक फ्लोरीन माइनस आई, आपको याद होगा तो माइनस आई इफेक्ट फ्लोरीन का ज्यादा होता है, फ्लोरीन का माइनस आई क्लोरीन से ज्यादा होता है। सोच के बताओ कौन ज्यादा स्टेबल है इसमें, सोच के बताइए, फ्लोरीन और क्लोरीन, माइनस आई बड़ा तो फ्लोरीन का होता है, तो ज्यादा स्टेबल कौन रहेगा ए और बी में? बी, क्योंकि मैंने कहा था संख्या इंपॉर्टेंट है। मैंने जब आप लोगों को इंडक्टिव इफेक्ट सिखाया है तो मैंने बताया है संख्या, नंबर ऑफ ग्रुप्स इंपॉर्टेंट है। भले ही क्लोरीन का माइनस आई कम है फ्लोरीन से, बट दो क्लोरीन का माइनस आई एक फ्लोरीन से ज्यादा होगा। तो एक तो संख्या इंपॉर्टेंट है, दूसरा मैंने तुमको बताया था कि डिस्टेंस इंपॉर्टेंट है। भले ही फ्लोरीन का माइनस आई बड़ा है क्लोरीन से, लेकिन ज्यादा इंपॉर्टेंट दूसरा वाला है, क्योंकि क्लोरीन पास है, तो इंडक्टिव इफेक्ट के लिए डिस्टेंस इंपॉर्टेंट है। भले ही Cl का माइनस आई कम है, लेकिन ये पास है, इसलिए ज्यादा स्टेबल। सो होप कि यहां तक आपको क्लियर है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं आप आ, कुछ और क्वेश्चंस आपके लिए, और उसके बाद हायर लेवल पर चलेंगे। तो चलो जल्दी से सॉल्व कर डालो क्वेश्चन नंबर 9, 10 और 11 बिना ज्यादा समय लिए हुए। Question number 9, question number 10 and question number 11 लिखो कॉपी पर और सॉल्व करो जल्दी से।
तो यहां पर भी हमें सीक्वेंस रूल्स फॉलो करने हैं, ख्याल रखते हुए कि एरोमेटिक सबसे ज्यादा स्टेबल है, देन माइनस एम इफेक्ट अगर लगेगा तो वो, देन आपका बैक बॉन्डिंग या डी ऑर्बिटल रेजोनेंस कि अगर Carbanion के पास में फास्फोरस, सल्फर या क्लोरीन है, then resonance but hyper conjugation नहीं लगाना है, फिर हाइब्रिडाइजेशन और इंडक्टिव इफेक्ट। तो अगर आप लोगों ने कर लिया हो तो मैं चाहूंगा कि मैं एक्सप्लेन कर दूं आपको। ओके करिए अगर आपने कर लिया है तो। जैसे अगर पहले क्वेश्चन में आप लोग चलें, फर्स्ट क्वेश्चन में, तो सबसे ज्यादा स्टेबल तुम्हारा ये है बी। क्यों? क्योंकि आपका जो बी है ना वो एरोमेटिक है, और सबसे कम स्टेबल जो है ना वो है ए। क्यों ए सबसे कम स्टेबल है? क्योंकि ए एंटी एरोमेटिक है। आप चेक करके देख लो, इसके अंदर four N plus two pi electron है, हकल्स रूल, टोटल छह पाई इलेक्ट्रॉन, और यहां पर टोटल कितने आपके चार पाई इलेक्ट्रॉन, तो ये एंटी एरोमेटिक। बाकी सी और डी में सी ज्यादा, क्योंकि सी में रेजोनेंस है और डी में नहीं है, तो आंसर आपका ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन में सबसे ज्यादा स्टेबल है सी, क्योंकि इसके अंदर डी ऑर्बिटल रेजोनेंस है। अगर आप देखो तो फास्फोरस के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है और ये आपका डी ऑर्बिटल रेजोनेंस में चला जाएगा, तो मोस्ट स्टेबल तो ये हो गया। अच्छा, इसके बाद सोच के बताओ जरा, सी के बाद कौन ज्यादा स्टेबल है? ए ज्यादा स्टेबल है। यहां पर भी पी एच थ्री के ऊपर एक पॉजिटिव चार्ज होगा, पी एच थ्री प्लस, तो कौन ज्यादा स्टेबल है, ए या बी? तो मुझे लगता है अगर आप रूल लगाओ और रूल लगाएं तो ए और बी में डी ऑर्बिटल रेजोनेंस नहीं है, रेजोनेंस नहीं है, हाइब्रिडाइजेशन सेम है, तो माइनस आई इफेक्ट, और माइनस आई लगेगा दूरी पर डिपेंड करेगा, तो फिर सी के बाद आएगा बी और बी के बाद आएगा ए। क्यों? क्योंकि ये नजदीक है तो यहां इसका माइनस आई ज्यादा रहेगा, और ये थोड़ा सा दूर है, माइनस आई यहां भी रहेगा लेकिन थोड़ा कम रहेगा। और हम कहते हैं Carbanion में खींचने वाला जितना ज्यादा खींचेगा उतना स्टेबिलिटी को बढ़ाएगा। आई थिंक सेम आंसर यहां भी है। आई थिंक यहां भी एन एच थ्री प्लस है तीनों जगह, और आपका जो आंसर है वो मुझे लगता है यहां भी सबसे ज्यादा स्टेबल सी है। लेकिन सी सबसे ज्यादा स्टेबल क्यों है, जरा कोई बताएगा? आप में से कोई मुझे ये सोच के बताएगा कि स्टेबल यहां भी सबसे ज्यादा सी है, लेकिन उसका रीजन क्या है? यस, बिल्कुल, क्योंकि यहां पर माइनस आई इसका सबसे ज्यादा लगेगा, यहां कोई डी ऑर्बिटल रेजोनेंस नहीं है। बी केयरफुल, ना तो नाइट्रोजन के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है और ना ही नाइट्रोजन पाँच बॉन्ड बना सकता है। नाइट्रोजन कभी पाँच बॉन्ड भी नहीं बनाता है, तो कोई डी ऑर्बिटल रेजोनेंस नहीं। माइनस आई ज्यादा है क्योंकि वो पास में है। तो जरा मुझे ओके करो तुम लोग, यहाँ तक समझ आया? तो थोड़ा और हायर लेवल क्वेश्चंस पे चलते हैं, थोड़ा और हायर लेवल के क्वेश्चंस पर चला जाए, ठीक है। और आपके सामने ये एडवांस लेवल पर क्वेश्चंस फॉर जेई एडवांस्ड, यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले ये फाइव क्वेश्चंस दिखा रहा हूँ। ये पाँच क्वेश्चन आपके one two three and four, चार क्वेश्चन इनफैक्ट। तो ये चार क्वेश्चन जल्दी से सॉल्व कर दो, तब आगे बढ़ते हैं। चलिए लिखिए। तो अगर मैं आ, आपको आंसर दूँ यहाँ पर पहले और दूसरे क्वेश्चन में, अगर आप लोगों ने अब तक ट्राई कर लिया हो तो बड़ा सीधा सीधा आंसर मिल रहा है कि ए मोर देन बी। जरा मुझे कोई बताओ जल्दी से, टेक्स्ट करो मुझे, किस वजह से ए ज्यादा स्टेबल है बी से, कारण बताओ जल्दी से। यस बिल्कुल, क्योंकि सल्फर के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है, तो पहले केस में डी ऑर्बिटल रेजोनेंस है। अच्छा आंसर मैं बोलूँगा तो मुझे एक्सप्लेन करोगे कैसे। सेकंड क्वेश्चन में ज्यादा स्टेबल है ए और बी में बी, जरा कोई बताएगा क्यों? क्योंकि बेंजीन रिंग तो यहाँ भी तीन है और बेंजीन रिंग वहाँ भी तीन है, तो कोई मुझे बताएगा? तो यहाँ पर रूल कॉन्सेप्ट ये है कि जब यहाँ पर इनको जोड़ दिया जाएगा ना आपस में, तो प्लानरिटी अच्छी हो जाएगी, तो रेजोनेंस अच्छा होगा। जब यहाँ ये रिंग्स को आपस में यहाँ कनेक्ट कर दिया गया ना इस बॉन्ड से, जब उस बॉन्ड से कनेक्ट कर दिया गया तो रिंग्स की प्लेनरिटी अच्छी हो गई। जैसे रेजोनेंस यहाँ भी तीन बेंजीन से है, रेजोनेंस वहाँ भी तीन बेंजीन से है, लेकिन वहाँ पर प्लेनरिटी यहाँ से बेहतर होगी क्योंकि उनको जोड़ा गया आपस में, तो उनका एग्जैक्टली सेम प्लेन में होना जरूरी हो जाएगा। इवन तुम इनको भी जोड़ दो, इसको भी जोड़ दो, तो और बेहतर रेजोनेंस हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट अगला है, यहाँ पर मुझे लगता है ए से ज्यादा स्टेबल बी, बी से ज्यादा स्टेबल सी। कोई बताएगा आंसर? इस आंसर का एक्सप्लेनेशन कोई बताना चाहेगा? ए से ज्यादा बी, बी से ज्यादा सी। यस बिल्कुल, माइनस आई इफेक्ट। इवन आगे भी एक है डी हमारा, तो सी से भी ज्यादा डी, क्योंकि जितने ज्यादा फ्लोरीन एटम आते जाएँगे, जितने ज्यादा फ्लोरीन आते जाएँगे, उतना ज्यादा माइनस आई। अच्छा अगला बताओ, चौथा क्वेश्चन। चौथे क्वेश्चन में मुझे लगता है कि आपका आंसर होना चाहिए शायद ए और बी में ज्यादा स्टेबल बी, ज्यादा स्टेबल ए रहेगा या बी रहेगा? वन मिनट, हाँ जरा सोच के बताओ, आप लोग पहले बताओ फिर मैं बताता हूँ। ए और बी में कौन ज्यादा स्टेबल है? यस बिल्कुल ए।
एक बात का ख्याल रखिएगा, यहाँ फास्फोरस भले ही है लेकिन डी ऑर्बिटल रेजोनेंस नहीं है, क्योंकि फास्फोरस उसके बिल्कुल पड़ोस में नहीं है, एडजेसेंट पोजीशन पे नहीं है। तो फास्फोरस का यहाँ डी ऑर्बिटल रेजोनेंस न लगकर कौन सा इफेक्ट लगेगा, माइनस आई। और जब माइनस आई की बात आएगी तो वो तो यार नाइट्रोजन का ज्यादा होगा, नाइट्रोजन ज्यादा ताकतवर है, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो नाइट्रोजन का माइनस आई तो फास्फोरस से ज्यादा रहेगा। और डी ऑर्बिटल रेजोनेंस लगेगा नहीं क्योंकि फास्फोरस एडजेसेंट पोजीशन पर नहीं है। चलो शुरू हो जाओ। इसके आगे आपके पास up to question number nine, up to question number nine. चलो जल्दी से नोट करो। और इनफैक्ट नाइन ही क्यों, इसके नीचे भी क्वेश्चन नंबर टेन और इलेवन है, ये भी हम सॉल्व कर लें, उसके बाद डिस्कस करते हैं, ठीक है। चलिए शुरुआत करिए आप लोग। तो अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर फाइव में, क्वेश्चन नंबर फाइव आप लोग देखिए अपना answer. Question number five, question number five में देखो ये नेगेटिव चार्ज हाथी के साथ रेजोनेट हो रहा है, मतलब माइनस एम इफेक्ट लग रहा है। उम्मीद है आपको ये बात समझ आ रही है कि ये नेगेटिव चार्ज जो चींटी के पास है ये डबल बॉन्ड ओ के साथ माइनस एम के वजह से स्टेबलाइज होगा, या कह लो जो नेगेटिव चार्ज है भाई, यहां का जो नेगेटिव चार्ज है वो सी डबल बॉन्ड ओ जब रेजोनेट हो जाएगा तो वो चला जाएगा कहां, हाथी के पास। तो ऐसे तुम समझ सकते हो कि तुम्हारा नेगेटिव चार्ज जो है वो चींटी से ट्रांसफर होकर हाथी के पास चला गया। अच्छा, यहां पर भी वैसा ही है सेकंड में, लेकिन इसमें इधर वाला ग्रुप प्लस आई से दे रहा है, इसमें OH है। अगर आप लोग भूले ना हो, अगर आप लोग भूले ना हो तो ये जो OH है ये माइनस आई और प्लस एम दो इफेक्ट लगाएगा। क्या क्या लगाएगा, माइनस आई और प्लस एम, लेकिन बड़ा क्या है, प्लस एम। तो ओवरऑल ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है। और जो क्लोरीन है वो यहां माइनस आई प्लस एम लगा रहा है, लेकिन बड़ा माइनस आई है तो ले रहा है। अब अगर इन चारों को कंपेयर करें तो हाथी यहां भी, हाथी यहां भी, लेकिन इधर से दे रहा है, हाथी यहां भी लेकिन इधर से दे रहा है, हाथी यहां भी लेकिन ये ले रहा है। तो शायद सबसे ज्यादा स्टेबल मेरे हिसाब से इसमें हो जाएगा डी, डी के बाद हो जाएगा ए। डी इसलिए क्योंकि वहां हाथी के साथ साथ क्लोरीन भी लेगा, और उसके बाद ए क्योंकि हाथी लेगा सिर्फ। और यहां बात करें तो हाथी तो खींच रहा है बट ये लोग दे रहे हैं, और चूंकि OH प्लस एम से दे रहा है इसलिए OH के केस में स्टेबिलिटी रिलेटिवली कम रहेगी। तो आंसर आपका ये है DABC। Yes, कई लोगों ने मुझे आंसर दिया भी है। अच्छा सोच के बताओ, ये आपको समझ आ गया? CBA कोई बताएगा क्यों सबसे ज्यादा सी फिर बी फिर ए, कोई बताएगा क्यों ऐसा?
ओके ओके ओके, इसलिए क्योंकि यहाँ एक हाथी है, यहाँ इस नेगेटिव को खींचने वाले या मदद करने वाले दो दो हाथी हैं और यहाँ इसको मदद करने वाले तीन तीन हाथी हैं। तो वहाँ तीन ग्रुप हैं जो माइनस एम लगाएँगे, यहाँ एक ग्रुप, सॉरी दो ग्रुप और यहाँ पर एक group. Next question, question number seven, question number seven जरा समझिए। क्वेश्चन नंबर सेवन में ये नेगेटिव चार्ज इस पाई बॉन्ड के साथ और इस हाथी के साथ रेजोनेट हो रहा है। समझो बात को, ये वाला नेगेटिव चार्ज जब रेजोनेट होगा तो पहले चींटी पर आएगा और चींटी से हाथी पर जाएगा। ये नेगेटिव चार्ज में, इस नेगेटिव चार्ज में रेजोनेंस नाम की कोई चीज नहीं है, क्योंकि negative charge double bonded atom पर है और मैंने पीछे एक्सप्लेन किया है कि ऐसा नेगेटिव रेजोनेट नहीं होगा। यहाँ पर भी ये नेगेटिव रेजोनेट नहीं होगा और यहाँ पर ये नेगेटिव रेजोनेट होगा क्योंकि सिंगल बॉन्डेड एटम पर है और हाथी इसको मदद करेगा। अब जरा सोचकर बताओ, रेजोनेंस है ए और डी में, जरा सोचकर बताओ ए और डी में कौन ज्यादा स्टेबल है। चलो जल्दी से बताओ, ए और डी में कौन ज्यादा स्टेबल है? तो ए और डी में ज्यादा स्टेबल है ए। क्यों ए और डी में ज्यादा स्टेबल है ए? जरा सोचो और बताओ क्यों ऐसा। ए और डी में ज्यादा स्टेबल है ए, सोचिए, दिमाग लगाइए और टेक्स्ट करिए मुझे जल्दी से। यस बिल्कुल, क्योंकि एक्सटेंडेड रेजोनेंस है, क्योंकि एक्सटेंडेड रेजोनेंस है, चींटी की मदद चींटी भी कर रही है और हाथी भी, और यहाँ चींटी की मदद सिर्फ हाथी। अगर आप समझ गए हो तो ये एक्सटेंडेड रेजोनेंस है। अच्छा, अब रही बात बी और सी की। बी और सी में ये कार्बोनिल ग्रुप अपना मेसोमेरिक इफेक्ट तो नहीं लगाएगा, लेकिन माइनस आई इफेक्ट तो लगाएगा ना। अरे कार्बोनिल ग्रुप का मेसोमेरिक नहीं लग पाया, रेजोनेंस नहीं हुआ, बट माइनस आई तो लगा। तो जरा बताओ सोचकर कौन ज्यादा स्टेबल है, बी ज्यादा स्टेबल है या सी ज्यादा स्टेबल है? क्या लगता है यहाँ पर बी और सी में कौन ज्यादा स्टेबल है? यस बिल्कुल सी, क्योंकि सी में इंडक्टिव इफेक्ट पास से लग रहा है, थोड़ा नजदीक है। सी का इंडक्टिव इफेक्ट थोड़ा पास में है, थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये। आगे बढ़ते हैं, question number eight. Question number eight तो खैर इजी है और आप लोगों ने कर भी लिया होगा प्रोबेबली। क्वेश्चन नंबर आठ में सबसे ज्यादा स्टेबल है बी, क्योंकि रेजोनेंस ज्यादा है, दो पाई बॉन्ड है। फिर आएगा डी क्योंकि रेजोनेंस है, फिर आएगा शायद आपका ए और उसके बाद आएगा सी। अच्छा, क्वेश्चन अराइज होता है यहाँ पर ए क्यों आया बीच में? इसलिए क्योंकि ए का नेगेटिव रेजोनेंस में तो है नहीं। हम लोगों ने पढ़ा है ना कि पाई बॉन्ड पर अगर डायरेक्टली रखा हुआ है नेगेटिव या पॉजिटिव, या बेंजीन पर डायरेक्टली रखा है तो रेजोनेंस में नहीं होता है।
लेकिन इतना तो जरूर है कि ये डबल बॉन्डेड एटम पर है तो ये sp2 पर है और ये वाला नेगेटिव चार्ज sp3 पर है, और हम जानते हैं कि sp2 का नेगेटिव sp3 से ज्यादा स्टेबल होता है। इसी कॉन्सेप्ट से अगर 9 में जाओ तो 9 में से कोई भी नेगेटिव रेजोनेंस में नहीं है, कोई भी नेगेटिव चार्ज, एरोमेटिक तो भूल ही जाओ भाई, बेंजीन रिंग एरोमेटिक है लेकिन नेगेटिव चार्ज का एरोमेटिक कैरेक्टर में कोई आपका सहयोग या योगदान नहीं है, कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। इवन नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में ही नहीं है और हाइब्रिडाइजेशन भी सेम है, तो बस एक ही चीज बची, इंडक्टिव। यहां का मिथाइल भी लगाएगा प्लस आई, यहां का भी प्लस आई और यहां का भी प्लस आई। और हम जानते हैं, हम जानते हैं इलेक्ट्रॉन देने वाले स्टेबिलिटी को घटाते हैं और इंडक्टिव इफेक्ट डिपेंड करता है दूरी पर, डिस्टेंस पर। तो सबसे ज्यादा इंडक्टिव इफेक्ट से कौन देगा? ए। तो ए की स्टेबिलिटी सबसे कम। अगर लॉजिक समझ आया तो आपका आंसर है ए से ज्यादा स्टेबल बी और बी से ज्यादा स्टेबल सी। किसी को कोई कंफ्यूजन है तो टेक्स्ट कर सकते हो। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 10 और 11 इनफैक्ट एक ही जैसे हैं। अगर तुम 10 और 11 की बात करो तो एक ही जैसे हैं, क्योंकि यहां का नेगेटिव भी रेजोनेट होगा नहीं और ये OH जो है क्या लगाएगा? माइनस आई, और सबसे ज्यादा A में लगेगा तो A सबसे ज्यादा स्टेबल, क्योंकि सिर्फ माइनस आई लगेगा, नेगेटिव रेजोनेट तो होगा नहीं। यहां का NO2 भी सिर्फ क्या लगाएगा? माइनस आई, क्योंकि रेजोनेंस तो हो नहीं रहा है। सब एक ही जैसा क्वेश्चन है, तो A more than B more than C, वहां भी A सबसे ज्यादा स्टेबल, क्यों? क्योंकि A में इंडक्टिव इफेक्ट सबसे ज्यादा पास से लग रहा है, माइनस आई सबसे ज्यादा नजदीक से है, और इसमें भी वही है। इवन इसके नीचे भी जो क्वेश्चन ये लिखा हुआ है जिसमें OME है, OME का भी माइनस आई ही होता है, तो क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर भी यही हो जाएगा अगर आप लोग समझ गए हो। जरा मुझे ओके करो कि तुम सहमत हो। क्वेश्चन नंबर 10, 11 और 12 तीनों एक जैसे हैं, क्योंकि तीनों में एक माइनस आई इफेक्ट वाला ग्रुप लगा है और वो जितना पास रहेगा उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी रहेगी। सो होप कि आपको यह समझ आया होगा। और अब आगे बढ़ते हैं और जरा मुझे सबसे पहले तुम लोग क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर दो। चलो सॉल्व करो क्वेश्चन नंबर 13, तेरह, 13 का आंसर दो जल्दी से, फिर उसके बाद बाकी के क्वेश्चन आप ट्राई करिएगा समय लेकर। क्वेश्चन नंबर 13 में बताओ सबसे ज्यादा स्टेबल कौन हो गया? यस बिल्कुल सी। क्यों? क्योंकि सी के अंदर है डी ऑर्बिटल रेजोनेंस। सबसे ज्यादा स्टेबल सी क्योंकि डी ऑर्बिटल रेजोनेंस क्लोरीन के वैकेंट ऑर्बिटल में। उसके बाद बी क्योंकि फ्लोरीन का माइनस आई लगा, और उसके बाद ए।
तो होप कि आप इस बात से सहमत हैं, ये आपको समझ आया होगा। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं और फर्दर क्वेश्चंस। चलिए, अब तो आप काफी होशियार हो गए हैं इन क्वेश्चंस में। तो आपके पास वन, टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स, फटाफट आप लोग जल्दी से सॉल्व करिए, आंसर दीजिए तो मैं डिस्कस करूं। चलिए शुरू करिए। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 17 में जैसा कि मैंने कहा ये नेगेटिव चार्ज रिंग के बाहर है। 17 का जो नेगेटिव चार्ज है ये रिंग के बाहर कार्बन पर है। और 16 में ये मिथाइल ग्रुप है आपका। 1 मिनट, हाँ, पहले केस में ऑर्थो पर है, पहले केस में ऑर्थो पर है, सेकंड में मेटा पर है और थर्ड में पारा पर है। ऑर्थो, मेटा और पारा तीन डिफरेंट पोजीशन पर। इस बात का थोड़ा सा आप देख लीजिएगा क्वेश्चन नोट करते समय। फर्स्ट केस में ऑर्थो पर है नेगेटिव, सेकंड में मेटा पर, थर्ड में पारा और फोर्थ में आपका मिथाइल ग्रुप नहीं है। तो चलिए, अगर आप लोगों ने कर लिया है तो मुझे ओके करिए तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। जैसे क्वेश्चन नंबर 14 में अगर देखो तो इस पारा पोजीशन पर माइनस एम माइनस आई लगाएगा और यहां पर भी माइनस एम और माइनस आई लगेगा। और तुम जानते हो मेसोमेरिक इफेक्ट डिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करता है और इंडक्टिव भी नहीं करेगा क्योंकि दोनों जगह माइनस आई सेम पोजीशन पर है। अब आपके माइंड में जाएगा कि यार ये मिथाइल ग्रुप है, ये प्लस आई लगाएंगे, लेकिन मैं ना आपको एक थोड़ा स्पेशल बात बता रहा हूं। आपको कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी पढ़ाते समय आपको याद है मैंने आपको बताया था SIR effect, steric inhibition of resonance, याद आया? बताया था मैंने एसआईआर कि अगर बल्कि ग्रुप, जैसे NO2 एक बल्कि ग्रुप, ये सारा समझा चुका हूं प्रीवियस क्लास में कार्बोकैटायंस के दौरान। NO2 एक बल्कि ग्रुप है तो उसके ऑर्थो पर कोई ग्रुप आएगा तो तुम्हारा जो NO2 group है वो प्लेन के बाहर चला जाएगा, और अगर ये प्लेन के बाहर चला जाएगा तो इसका माइनस एम इफेक्ट जो लग रहा था वो कम हो जाएगा, नहीं लगेगा, या कह लो कम हो जाएगा, तो ज्यादा स्टेबल हुआ ए। ओके करिए कि ये बात आपको समझ आई, ठीक है। इस क्वेश्चन में चलते हैं जरा अगले क्वेश्चन में, देखो जरा यहां पर अगले क्वेश्चन में आपका जो ग्रुप प्रेजेंट है पारा पोजीशन पर वो अलग-अलग है। जैसे NO2 group जो है उसका बड़ा इफेक्ट है माइनस एम, साइनाइड का भी माइनस एम, मैं बड़े इफेक्ट की बात कर रहा हूं, वैसे तो इंडक्टिव भी है लेकिन हम आंसर हमेशा बिगर इफेक्ट से निकालते हैं ना। तो ये माइनस एम खींचेगा, माइनस एम खींचेगा, क्लोरीन का बड़ा इफेक्ट माइनस आई खींचेगा, OH का बड़ा इफेक्ट प्लस एम देगा। OH का बड़ा इफेक्ट, बड़ा मतलब प्लस एम माइनस आई में बड़ा प्लस एम, क्लोरीन के प्लस एम माइनस आई में बड़ा माइनस आई, और जो जितना ज्यादा खींचेगा वो ज्यादा स्टेबल होगा। तो सबसे ज्यादा स्टेबल हो गया ए, क्योंकि NO2 का माइनस एम सबसे बड़ा होता है, इवन साइनाइड से भी। तीसरे नंबर पर क्लोरीन वाला ग्रुप, क्योंकि वो माइनस आई से खींचेगा, माइनस आई माइनस एम से तो लेस इफेक्टिव होगा। और सबसे कम डी, क्योंकि वो तो खींचने के बजाय दे रहा है और देने वाला तो स्टेबिलिटी को घटाएगा। क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16 में भी सेम कॉन्सेप्ट है, बस अंतर यह है कि यहां का जो मिथाइल ग्रुप है वो लगाएगा प्लस एच और प्लस आई, और बड़ा है प्लस एच तो वो देगा। आप में से कुछ लोगों के माइंड में आ सकता है कि Carbanions में हाइपर कंजुगेशन चेक नहीं करते हैं। आप में से कुछ लोगों के माइंड में आ सकता है कि साहब हाइपर कंजुगेशन तो चेक ही नहीं करते Carbanion में। तो ध्यान रखिएगा कि ये जो हाइपर कंजुगेशन है वो एक्चुअली डायरेक्टली Carbanion के साथ नहीं है, बेंजीन के साथ है। ये जो आपका मिथाइल ग्रुप है वो जब अपना प्लस एच इफेक्ट लगाएगा तो एक्चुअली वो बेंजीन के थ्रू लगाएगा, बेंजीन के थ्रू उसके ऑर्थोपारा पोजीशन पर प्लस एच इफेक्ट जाएगा। बात को समझो, बेंजीन के साथ मिथाइल है तो प्लस एच बेंजीन पर लगेगा और बेंजीन फिर आगे ट्रांसफर करेगा, ऐसा समझिएगा। तो कंफ्यूज मत होना कि तुम्हारे बेंजाइल सिस्टम में जब बेंजीन रहेगा तो Carbanion पर प्लस एच लगा सकते हो, लगेगा इनफैक्ट। यहां सिर्फ प्लस आई लगेगा, क्या लगेगा? मेटा पोजीशन है, सिर्फ प्लस आई, और यहां प्लस एच और प्लस आई दोनों। जरा बताओ स्टेबिलिटी ऑर्डर सबसे ज्यादा डी का होगा कि नहीं होगा? क्योंकि यहां पहला, दूसरा और तीसरा इलेक्ट्रॉन देंगे और देंगे तो स्टेबिलिटी को घटाएंगे, तो सबसे ज्यादा स्टेबल डी। उसके बाद मेटा मतलब बी। क्यों मेटा? क्योंकि मेटा वाला कम देगा, हमें देना नहीं होता है Carbanion को, तो मेटा वाला कम देगा इसलिए ज्यादा स्टेबल। और ऑर्थोपारा में प्लस एच इफेक्ट तो बराबर है, लेकिन अगर प्लस आई की बात करें तो ऑर्थो में ज्यादा है क्योंकि पास में है, इसलिए स्टेबल ज्यादा कौन होगा? पैरा। तो आपका आंसर ये है, चेक करिए अपना आंसर। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन फिर से वही है, NO2, यहां पर लगेगा माइनस एम माइनस आई, खींचेगा, मेटा पर सिर्फ माइनस आई। अगर समझ गए तो अब तो अब आप लोग फटाफट कर सकते हो। तो जल्दी से सोचकर बताओ इन तीनों में ऑर्थो मेटा पैरा सबसे ज्यादा स्टेबल।
सबसे ज्यादा स्टेबल कौन है? ऑर्थो मेटा पैरा सबसे ज्यादा स्टेबल, यस ऑर्थो। क्यों? क्योंकि ऑर्थो पर माइनस एम तो है ही और माइनस आई ज्यादा है क्योंकि पास में है, तो ऑर्थो और पैरा में माइनस एम बराबर और माइनस आई ऑर्थो पर ज्यादा, तो A then C then meta, क्योंकि वहां सिर्फ माइनस आई है, और उसके बाद डी। आप लोग चेक करते रहो अपने आंसर्स, और उम्मीद है कि आप लोगों को ये आ, कर भी लिया है आप लोगों ने और समझ भी आया जो मैंने बताया अभी। क्वेश्चन नंबर 18, 18, क्वेश्चन नंबर 18 और 19 की अगर मैं बात करूं, मुझे हालांकि लगता नहीं कि अब समझाने की जरूरत है क्योंकि आप लोगों ने कर लिया है जैसा मैं समझता हूं, बट अगर मैं 18 की बात करूं तो हैलोजन मेटा पोजीशन पर लगे हैं। कहां लगे हैं? मेटा। और मेटा पोजीशन पर हैलोजन सिर्फ अपना क्या लगाएंगे? माइनस आई ओनली, क्योंकि मेटा पर मेसोमेरिक नहीं लगता है, तो सिर्फ क्या लगाएंगे? माइनस आई। और माइनस आई की अगर बात करें सिर्फ, तो सबसे बड़ा फ्लोरीन का, इसलिए आंसर हुआ A B and then C and then D. अगला क्वेश्चन, ये वाला Carbanion दो हाथियों से रेजोनेट होगा, दोनों माइनस एम लगा सकते हैं, दो हाथी, और यहां एक ही हाथी से रेजोनेट होगा क्योंकि दूसरे पाई बॉन्ड के अल्टरनेट पर वो नहीं है, इसलिए A more stable than B. तो बड़े अच्छे क्वेश्चंस हैं एडवांस पॉइंट ऑफ व्यू से। जरा आप लोग मुझे ओके करो एक बार, तो मैं आगे के कुछ और क्वेश्चंस हैं तो बढ़े आगे, और अगर कोई कंफ्यूजन है तो टेक्स्ट करो। हालांकि इतना सारा डिस्कशन हमने ऑलरेडी कर रखा है जीओसी में, इतनी सारी बातें ऑलरेडी आपको बता रखी हैं पिछले इतने क्लासेस से कि मुझे नहीं लगता आपको ये मुश्किल लगना चाहिए, भले ही एडवांस लेवल पर है, बट मुझे नहीं लगता आपको मुश्किल लगेगा अगर पीछे जीओसी की 14 लेक्चर आपने अच्छी तरह से अटेंड किए हैं, तो मुझे नहीं लगता कहीं कंफ्यूजन होगा। चलो ट्राई करो जल्दी से। देखिए क्वेश्चन नंबर अगर मैं 20 की बात करूं तो आप लोगों ने शायद कर ही लिया होगा। यहां पर दोनों सल्फर से डी ऑर्बिटल रेजोनेंस, यहां एक सल्फर से और यहां एक से भी नहीं, तो आंसर हो गया A more than B more than C. Question number 20 check करो अपना आंसर मैच कर रहा है, A more than B more than C, क्योंकि यहां दो दो सल्फर से डी ऑर्बिटल रेजोनेंस, यहां एक सल्फर से और यहां एक से भी नहीं। यहां मैं ये भी आपको रिमाइंड करना नहीं भूलूंगा कि सोचो कितना इंपॉर्टेंट था हमारा डिस्कशन केमिकल बॉन्डिंग में बैक बॉन्डिंग, कि बैक बॉन्डिंग का इस्तेमाल हम किस तरह से और कहां कहां कर रहे हैं, कितना जरूरी था अगर आप रियलाइज करें अब, क्योंकि जब आप क्लास 11th में आपको मैं पढ़ा रहा था केमिकल बॉन्डिंग, तो कई बार आपको लगता था कि इतनी हैवी और भारी भारी चीजें हम क्यों पढ़ रहे हैं, बट शायद वो पढ़ने के बाद आज आपको रियलाइज होगा कि उसकी वजह से ये कितना इजी है हमारे लिए आज सॉल्व करना। चलो खैर, क्वेश्चन नंबर 21 में अगर बात करूं मैं तो ज्यादा स्टेबल है ए, क्योंकि यहां पर थ्री डिग्री carbon पर रखा है नेगेटिव और थ्री डिग्री carbon जो है वो बल्कि होगा, तो फिर उस बल्कि ग्रुप पर लग जाएगा ऑर्थो ग्रुप का एसआईआर। देखिए भाई एसआईआर ग्रुप को अच्छी तरह से जान लें क्योंकि तभी आप अप्लाई कर पाओगे। तो बल्कि ग्रुप, मैं फिर बोल रहा हूं एसआईआर क्या था, बल्कि ग्रुप के ऑर्थो पर अगर कोई ग्रुप आएगा तो बल्कि ग्रुप प्लेन के बाहर चला जाएगा बेंजीन से हिंड्रेंस के कारण, और उसका रेजोनेंस कनेक्शन खत्म हो जाएगा। तो चूंकि थ्री डिग्री carbon एक बल्कि ग्रुप है तो वो प्लेन के बाहर चला जाएगा क्योंकि उसके ऑर्थो पर ग्रुप है, तो बेंजीन के साथ उसका रेजोनेंस नहीं होगा, तो वो लेस स्टेबल होगा। क्वेश्चन नंबर 22, देखिए क्वेश्चन 20 का जो ऑर्डर है मैं जरा एक बार रीचेक कर लूं क्योंकि शायद मैंने साइन उल्टा लिख दिया है। ये ऑर्डर है, साइन मैंने शायद उल्टा लिख दिया था। मैंने कहा था सी मोस्ट स्टेबल है क्योंकि सी के अंदर दो दो सल्फर से डबल बॉन्ड डी ऑर्बिटल रेजोनेंस है, तो ए से ज्यादा बी, बी से ज्यादा सी, ऑब्वियसली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22 में देखो नेगेटिव यहां वाला जो है उसको ये माइनस एम से और ये भी माइनस एम से, लेकिन बड़ा माइनस एम किसका है, NO2 का, इसलिए ए मोर देन बी, क्योंकि माइनस एम इफेक्ट NO2 का साइनाइड से बड़ा है। बट अगर 23 में चले जाओ, इसीलिए आपको लग रहा होगा कि यार 22वां क्वेश्चन तो बहुत आसान है, तो 22वां क्वेश्चन यहां इसलिए पड़ा है क्योंकि उसी से रिलेटेड 23 क्वेश्चन पड़ा है जो अच्छा है। कैसे? यहां के निगेटिव पर एसआईआर लगेगा और यहां एसआईआर निगेटिव पे नहीं साइनाइड पर लगेगा एसआईआर। बात को समझिएगा, सेकंड केस में साइनाइड अपना एसआईआर के कारण माइनस एम नहीं लगा पाएगा, लेकिन आपका जो नेगेटिव चार्ज है वो रेजोनेंस में तो जाएगा, जबकि पहले केस में नेगेटिव चार्ज ही रेजोनेट नहीं होगा। बताओ समझ आया कि नहीं जो मैंने एक्सप्लेनेशन दिया कि सेकंड केस में साइनाइड का एसआईआर के कारण मेसोमेरिक लगे चाहे ना लगे, इतना तो श्योर है कि नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में है, बट पहले केस में तो नेगेटिव चार्ज ही रेजोनेंस में नहीं है क्योंकि उसी पर खुद एसआईआर लग गया। क्लियर? सो ए से ज्यादा स्टेबल बी। और क्वेश्चन नंबर 24 में अगर मैं क्लियर करूं आपको, क्वेश्चन नंबर 24 में तो ध्यान दीजिएगा, यहां का नेगेटिव चार्ज जो ब्रिजहेड पर रखा है वो हाथियों के साथ रेजोनेट होना पसंद नहीं करेगा, मतलब यहां पर ये माइनस एम नहीं लग पाएगा। क्यों? क्योंकि नेगेटिव चार्ज ब्रिजहेड पर है, और अगर ये रेजोनेट हुआ तो इस पोजीशन पर जहां नेगेटिव है वहां डबल बॉन्ड आएगा। ये बात समझ रहे हो, यहां आपका डबल बॉन्ड आएगा इस पोजीशन पर, और आप जानते हो कि ब्रिजहेड पर डबल बॉन्ड स्टेबल नहीं होता है। भले ही आपका कंपाउंड ये टू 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 है, भले ही ये टू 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 है, लेकिन अगर ये नेगेटिव रेजोनेट हुआ ओ से तो ब्रिजहेड पर sp2 carbon आएगा जो स्टेबल नहीं होता है, हम जानते हैं। बट सेकंड केस में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए सेकंड वाला ज्यादा स्टेबल है। जरा ओके करो, टेक्स्ट करो मुझे, ओके करो जल्दी से, अगर समझ गए हम लोग तो जरा ओके करिए। और अभी तक जितनी हमने बातें की हैं उनको मैं समराइज करूंगा एक और कॉन्सेप्ट से। जरा मेरी बात दो मिनट के लिए आप लोग पहले सुनिएगा, एक छोटा सा डिस्कशन और करूंगा। अभी तक जो हम क्वेश्चन कर रहे थे वो था stability of negative charge, not stability of negative, sorry stability of carbanion. अब हम लोग बात करना चाहते हैं स्टेबिलिटी ऑफ negative charge. मतलब अभी तक जितने हमने क्वेश्चन किए उन सारे क्वेश्चन में जो नेगेटिव चार्ज है तुम्हारा वो कहां रखा था? Carbon एटम पर। आपका जो नेगेटिव चार्ज है वो कहां रखा था? Carbon एटम पर, सारे क्वेश्चंस में। हम बात करना चाहते हैं कि अगर नेगेटिव चार्ज अलग-अलग एटम पर रखा हो तो क्या करें। बात को ध्यान से समझिएगा। जब Carbanion पर नेगेटिव होता है, मींस सारी जगह carbon पर नेगेटिव है, तब तो सीक्वेंस रूल हमने बनाए आज क्लास में, उनको हमने फॉलो किया। लेकिन अगर negative charge रखने वाला एटम अलग हो, बात को ध्यान दो, तो हमारे लिए फिर क्या सीक्वेंस रूल होना चाहिए कि मान लो हमें दो ऐसे कंपाउंड या आयन कंपेयर करने हैं जिनमें एक पे carbon पर नेगेटिव है और एक में ऑक्सीजन पर नेगेटिव है। तुम लोग जरा सोच कर बताओ, एक क्वेश्चन समझो। अगर मैं तुमसे बात करूं कि डबल बॉन्ड और यहां माइनस और यहां पर है OH माइनस, जरा कोई मुझे सोचकर बताए इनमें से कौन सा नेगेटिव ज्यादा स्टेबल है। सोच के बताओ इन दोनों में negative charge कहां ज्यादा स्टेबल है। Yes, and I am happy कि आप लोग खुद से कॉन्सेप्ट लगा ले रहे हो, दैट्स ग्रेट, क्योंकि मेरे पास मैक्सिमम लोग आप जो आंसर दे रहे हैं वो सही है। इसका मतलब प्रीवियस क्लासेस को आपने समझा है अच्छी तरह से कि भाई भले ही यहां रेजोनेंस हो, भले ही वहां रेजोनेंस ना हो, भले ही यहां रेजोनेंस हो और वहां रेजोनेंस ना हो, लेकिन यहां पर ऑलरेडी हाथी है तो negative charge ज्यादा स्टेबल तो यही होगा। और भले ही यहां दुख तुम्हारा रेजोनेट हो रहा हो, दुख बट जाए, लेकिन दुख बांटने वाला तो चींटी ही है ना, उसकी ताकत तो अच्छी नहीं है। तो अगर आप लोग मेरी बात समझे हो तो ध्यान रखिएगा कि हमें negative charge अगर अलग-अलग एटम पर दिया है तो क्या रूल फॉलो करें, और अगर सेम एटम पर दिया है तो क्या फॉलो करें। तो चलो हेडिंग डालो एक जल्दी से, स्टेबिलिटी ऑफ negative charge लिखो जरा, सबसे पहले आप हेडिंग डालो स्टेबिलिटी ऑफ नेगेटिव चार्ज। उसका पहला केस है कि चार्ज होल्डिंग कैपेसिटी अगर if donor atoms are different, अच्छे से लिखिएगा, अगर चार्ज को रखने वाले एटम अलग-अलग हैं, अगर चार्ज को रखने वाले एटम अलग-अलग हैं, मतलब कभी कार्बन पर नेगेटिव, कभी ऑक्सीजन पर नेगेटिव, कभी सल्फर पर नेगेटिव, तो if charge holding atom is different, if donor atoms are different, donor atom मतलब जो इलेक्ट्रॉन पेयर दे सकता है या जिसके पास इलेक्ट्रॉन पेयर है, अगर वो एटम डिफरेंट है तो जरा देखिए दो बातें हैं। In period electronegativity is important, in a group size is important. बात को समझो, मैं तुम्हें समझाने की कोशिश करता हूं। तो मैं एक बार और बोलना चाहूंगा, अगर आप तक मेरी वॉइस नहीं पहुंची है तो मैं एक बार और बोलना चाहूंगा। मैं ये कह रहा हूं कि अगर हमारा डोनर एटम डिफरेंट है, मतलब नेगेटिव चार्ज जिस एटम पर है अगर वो एटम अलग-अलग है, तो हम ये Carbanion वाले रूल नहीं लगाएंगे। मान लो कहीं कार्बन पर माइनस है, कहीं नाइट्रोजन पर माइनस है, कहीं सल्फर पे माइनस है, कहीं ऑक्सीजन पर माइनस है, तो हम Carbanions वाले रूल नहीं लगाएंगे। तब हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है जरा समझो, चार्ज होल्डिंग कैपेसिटी, चार्ज को संभाल के रखने की क्षमता, और वो क्षमता इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पर डिपेंड करेगी अगर तुम लेफ्ट से राइट एक पीरियड में जाते हो, और वो क्षमता साइज पर डिपेंड करेगी अगर तुम किसी ग्रुप में ऊपर से नीचे जाते हो। तो इसको मैं तुम्हें थोड़ा डिटेल में समझाता हूं, तुम लोगों ने ये बताओ नोट कर लिया कि नहीं, इसको लिख लिया है? अब समझिए जरा, अगर आप किसी, अगर आप किसी पीरियड में मूव करते हैं, जैसे मान लो कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन, या तुम किसी ग्रुप में मूव करते हो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। जरा बात को समझो, जैसे अगर तुम्हारे पास फ्लोरीन पर माइनस हो, क्लोरीन पर माइनस हो, ब्रोमीन पर माइनस हो, आयोडीन पर माइनस हो, अगर मैं फ्लोराइड, क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड की बात करूं, जरा मुझे सोचकर बताओ कि नेगेटिव चार्ज सबसे ज्यादा स्टेबल किस एटम पर है। सोचो जल्दी से, आंसर दो। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, तो तुम सबका आंसर फ्लोरीन आने वाला है, मैं जान रहा हूं तुम सबका आंसर फ्लोरीन आने वाला है, लेकिन मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूं। तुम सबका आंसर फ्लोरीन आया क्योंकि तुमको एक पुरानी बात पता है जो मैंने ही बताई थी कि नेगेटिव वहां ज्यादा स्टेबल जहां इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है। तो तुमने रूल लगाया कि फ्लोरीन चूंकि ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो नेगेटिव चार्ज फ्लोरीन पर ज्यादा स्टेबल है। बट सच तो यह है कि अगर फ्लोराइड, क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड के घर तुम एंटर करो, मान लो इस वाले मोहल्ले से अगर हम एंटर करें, तो सबसे पहले जैसे ही तुम फ्लोराइड के घर पहुंचोगे तो तुमको क्या दिखाई देगा कि वो दुख उतना तेजी से रो रहा है अपने दुख से कि लगता है जैसे दुखों का पहाड़ टूट गया उस पर। जैसे फ्लोरीन के पास पहुंचोगे तुम्हें लगेगा कि जो फ्लोराइड आयन है वो पूरा चिल्ला चिल्ला के रो रहा है। तुम तब क्लोराइड के तरफ जाओगे तो देखोगे क्लोराइड जो है वो उतना नहीं रो रहा है जितना फ्लोराइड रो रहा है। तुम ब्रोमाइड के तरफ जाओगे तो रोने की इंटेंसिटी और कम, आयोडाइड के तरफ जाओगे तो पता चला वो बिल्कुल नहीं रो रहा है, वो तो खुश है। तो तुमको लगेगा अजीब सा कि यार ये सारे लोग एक ही परिवार के सदस्य हैं, ये सारे लोग जो है एक ही परिवार के सदस्य हैं, सबके ऊपर दुख भी बराबर है, सब पर एक एक नेगेटिव चार्ज है, लेकिन फिर भी ऐसा क्या? तो तुमसे जब नहीं रहा जाएगा तो क्या करोगे? फ्लोराइड से पूछोगे कि भाई साहब ऐसा क्या हो गया कि आप लोग एक ही घर में रहते हो, आपके ऊपर दुख भी बराबर है, लेकिन फिर भी आप बहुत ज्यादा रो रहे हैं, और आयोडाइड साहब जो हैं वो तो खुश हैं, मस्त हैं। तो बताओ फ्लोराइड साहब जो हैं क्या जवाब देंगे? आपका जो फ्लोराइड है वो आपको क्या जवाब देगा? तो आपको यही जवाब देगा कि यार रहते तो हम जरूर एक ही घर में हैं, लेकिन बड़ा भेदभाव है हमारे साथ। मुझे जो कमरा दिया गया रहने के लिए वो बड़ा छोटा सा है, और आयोडाइड साहब को देखो वो पूरा महल के बराबर कमरे में रहते हैं। मतलब कहने का ये है मेरा कि भले ही नेगेटिव चार्ज बराबर है, लेकिन चार्ज की जो डेंसिटी है, एक टर्म जो तुम लोगों ने केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ा है, क्या पढ़ा है? चार्ज की डेंसिटी, जो कि हमने पढ़ा है कभी कि बराबर होता है चार्ज बाय साइज, और ये चार्ज की डेंसिटी सबसे ज्यादा फ्लोराइड पर है, क्योंकि फ्लोराइड का साइज सबसे छोटा है, इसलिए फ्लोराइड साहब सबसे ज्यादा दुखी हैं। वो कहते हैं कि साहब ताकतवर तो मैं हूं, लेकिन इस दुख का जो पहाड़ टूटा है इसको रखने की मेरे पास जगह बहुत छोटी है। तो ध्यान रखिएगा कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट सिर्फ चार्ज नहीं है, चार्ज की डेंसिटी है। चार्ज की डेंसिटी जितनी ज्यादा होगी स्टेबिलिटी उतनी कम होगी। अगर आपको मेरी बात समझ आई हो तो बताओ फ्लोराइड से आयोडाइड तक सबसे ज्यादा स्टेबल कौन है? फ्लोराइड से आयोडाइड तक सबसे ज्यादा स्टेबल कौन है? तो फ्लोराइड से आयोडाइड तक सबसे ज्यादा स्टेबल कौन है? आयोडाइड।
इसका मतलब किसी ग्रुप में नेगेटिव चार्ज उस आयन पर ज्यादा स्टेबल होगा जो बड़े साइज का है। किसी ग्रुप में ऊपर से नीचे जाने पर साइज बढ़ेगा तो नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी बढ़ेगी। अच्छा, अब जरा तुम पीरियड्स की बात करो। अगर तुम फ्लोराइड, carbon, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन की बात करो तो चूँकि तुम्हारे पीरियड में साइज का वेरिएशन बहुत छोटा होता है, जैसे ग्रुप में क्या होता है, शेल नंबर बदलने से साइज वेरिएशन ज्यादा होता है, पीरियड में साइज वेरिएशन बहुत ज्यादा नहीं होता है, लगभग बराबर होता है, इसलिए यहां पर वो ज्यादा स्टेबल जिसकी ताकत ज्यादा है। मतलब रिजल्ट ये निकलता है कि अगर किसी पीरियड की बात करें तो स्टेबिलिटी ऑफ नेगेटिव जो है प्रोपोर्शनल टू इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, और अगर किसी ग्रुप की बात करें तो stability of negative is directly proportional to size. क्या आप लोग ओके कर सकते हो कि ये समझ आया? क्या आप लोग ओके कर सकते हैं कि आपको ये क्लियर है कि अगर किसी ग्रुप में जाओगे तो जितना बड़ा साइज का एटम नेगेटिव उतना ज्यादा स्टेबल, और किसी पीरियड में जाओगे तो जितनी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उतना ज्यादा स्टेबिलिटी। जल्दी से लिखो, क्वेश्चंस पर आते हैं। और मुझे अभी क्लास को फिनिश करने में अराउंड टेन मिनट्स और लगेगा, तो जल्दी से इसको लिखिए। तो इस रूल को फॉलो करिएगा अगर नेगेटिव चार्ज अलग-अलग एटम पर हो, और अगर नेगेटिव चार्ज सेम एटम पर हो तो वही रूल फॉलो कर लेना जो Carbanion में सीक्वेंस रूल फॉलो किए हैं। अगर तुम्हारा नेगेटिव चार्ज सेम एटम पर हो, देखो क्या लिखा है, follow rules are listed for carbanions if donor atoms are same. मतलब अगर सब जगह carbon पर नेगेटिव है, सब जगह ऑक्सीजन पर नेगेटिव है, सब जगह सल्फर पर नेगेटिव है, सब जगह नाइट्रोजन पर नेगेटिव है, तो जो Carbanions के सीक्वेंस रूल हैं वही दोबारा फॉलो करना। समझ आया? क्लियर? तो अब चलते हैं और कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जल्दी से, ठीक है। चलिए, आपके सामने ये क्वेश्चंस हैं, बिना ज्यादा समय लिए। अगर डिफरेंट एटम है तो ग्रुप है तो साइज फैक्टर, पीरियड सेम है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, और अगर सेम एटम है तो जो हमने Carbanions के रूल पढ़े हैं बस वही फॉलो करने हैं। तो करीब करीब हमारे पास यहां पर ये, आ, वन टू थ्री फोर फाइव और इसके बाद six seven eight nine ten eleven, eleven questions हैं बिना ज्यादा समय लिए हुए। चलो पहले आप ये चार क्वेश्चन सॉल्व करो, आपको स्टेबिलिटी कंपेयर करना है।
तो अगर मैं यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन से शुरुआत करूँ तो देखें यहाँ एक पीरियड के एटम है, एक ही पीरियड के, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर इनका सीक्वेंस बनाया जाए पीरियड में तो शायद सबसे ज्यादा स्टेबल होगा फ्लोराइड, उसके बाद OH माइनस, फिर NH2 minus and then CH3 minus. आप चेक कर लो अपना आंसर। OH माइनस और HS माइनस, ऑक्सीजन और सल्फर एक ग्रुप के हैं, वो ऑक्सीजन के नीचे सल्फर आता है तो जिसका साइज बड़ा है वो ज्यादा स्टेबल, सल्फर बड़े साइज का। ऐसे यहाँ फास्फोरस बड़े साइज का, तो जो ज्यादा बड़े साइज का वो ज्यादा स्टेबल। HS माइनस और Cl माइनस, सल्फर और क्लोरीन एक पीरियड में होते हैं। आप देखो तो सल्फर का एटॉमिक नंबर 16, क्लोरीन का 17, और अगर ये एक पीरियड के हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंपॉर्टेंट है। क्या इंपॉर्टेंट है? Electronegativity. OH minus, RO minus, PHO minus, PHCH2O minus. आप ध्यान दीजिए तो सब जगह ऑक्सीजन पर नेगेटिव है, और मैंने कहा है कि अगर सभी जगह एटम सेम है तो वही रूल लगाओ जो Carbanion में लगा रहे थे। उस आधार पर सबसे ज्यादा स्टेबल PHO माइनस है क्योंकि रेजोनेंस है। इसके बाद PHCH2O माइनस है क्योंकि रेजोनेंस तो नहीं है लेकिन पीएच का माइनस आई इफेक्ट है एटलीस्ट। इसके बाद OH माइनस है, सबसे कम स्टेबल OR माइनस क्योंकि R प्लस आई से देकर स्टेबिलिटी को घटाएगा। जैसे यहाँ पर हमने क्या किया, सीक्वेंस रूल लगा दिया जो Carbanion में हमने पढ़ा है। तो PHO माइनस रेजोनेंस, यहाँ पर पीएच का माइनस आई, यहाँ पर हाइड्रोजन न्यूट्रल और यहाँ पर आर का प्लस आई, उस आधार पर PHO माइनस और HCOO माइनस, अगर मैं इसकी बात करूँ तो यहाँ पर शायद ये, क्योंकि यहाँ ऑक्सीजन का नेगेटिव बेंजीन के कार्बन से रेजोनेट हो रहा है, जबकि आप अगर यहाँ देखें तो हाथी और हाथी, मतलब यहां हाथी पर नेगेटिव है और हाथी के साथ रेजोनेट हो रहा है। यहाँ हाथी पर नेगेटिव है लेकिन बेंजीन के चार कार्बन से या तीन कार्बन से रेजोनेट हो रहा है। मैंने कहा है संख्या इंपॉर्टेंट नहीं है, हाथी कितने हैं ये इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए यहाँ दोनों हाथी हैं इसलिए ज्यादा स्टेबल है। क्वेश्चन नंबर सेवन बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, इसका मैं आपको सिर्फ आंसर दे रहा हूँ और एक्सप्लेन आपको मैं करूँगा इसको अगले लेक्चर में। आप लोग तब तक इसके बारे में सोचिएगा कि ये कैसे है, लेकिन ऑर्डर ये है, आरसीओ माइनस सबसे कम, PHCO minus, benzoate ion, formate ion सबसे ज्यादा। ऐसा क्यों है वो आप लोग दिमाग लगाइएगा।
PHO माइनस और HS माइनस ज्यादा स्टेबल होगा PHS माइनस, सल्फर बड़े साइज का, और अगर एक ग्रुप की बात होगी तो बिगर आयन। यहां पर ऑब्वियसली ये होगा क्योंकि यहां दो तरफ से प्लस आई लगेगा, तो ये टू डिग्री Carbanion है और ये आपका वन डिग्री Carbanion है, तो यहां स्टेबिलिटी ज्यादा रहेगी। यहां पर सबसे ज्यादा स्टेबल तुम्हारा कौन होगा? तो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा ए, क्योंकि ए में पाई बॉन्ड के साथ रेजोनेंस है। अब बी और सी में रेजोनेंस तो नहीं है, तो बी और सी में जरा सोच के बताओ तुम लोग ज्यादा स्टेबल कौन है, बोलो जल्दी से। बी और सी ज्यादा स्टेबल कौन है? देखते हैं क्या आंसर आएगा आपका। यस, बिल्कुल सही जवाब, सी ज्यादा स्टेबल है। क्यों? क्योंकि दोनों sp2 carbon पर हैं, नो डाउट, लेकिन यहां पर जो मिथाइल ग्रुप है उसका प्लस आई ज्यादा होगा और यहां थोड़ा कम होगा क्योंकि वो दूर है। तो यहां लेसर, मोर प्लस आई और यहां लेसर प्लस आई। और बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं आप में से कौन जवाब देगा। क्वेश्चन नंबर 11 का बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं कौन जवाब देगा। बोलो, जवाब दो। तो मेरे हिसाब से इसका जो आंसर है वो है ए मोर दैन बी। जरा कोई मुझे एक्सप्लेनेशन देगा ऐसा क्यों है? कोई बताना चाहेगा कि ए का नेगेटिव बी से ज्यादा स्टेबल क्यों है, जबकि यहां पर एक तरफ से प्लस आई और यहां दो तरफ से प्लस आई, यहां दो तरफ से प्लस आई, यहां एक तरफ से प्लस आई, तब भी पहला ज्यादा स्टेबल है, होना दूसरा चाहिए। क्यों? क्योंकि आप भूल गए हैं, मैं आपको याद दिला दूं, जब कॉन्फॉर्मर आपको पढ़ाया है तो मैंने आपको बताया है कि तीन मेंबर के रिंग के जो एक्सोसाइक्लिक ऑर्बिटल होते हैं उनका हाइब्रिडाइजेशन sp2 होता है और एंडोसाइक्लिक ऑर्बिटल sp3 होते हैं। जो आपको कन्फर्मेशनल आइसोमेरिज्म मैंने सिखाई है कभी पीछे, तो कहा है कि तीन मेंबर रिंग के बाहरी ऑर्बिटल एक्सोसाइक्लिक sp2 होते हैं और अंदर वाले sp3। तो यहां पर जो ये नेगेटिव चार्ज है वो sp2 ऑर्बिटल पर है। भाई नेगेटिव चार्ज तो बाहरी ऑर्बिटल पर ही होगा, अरे बाहर का ही तो बॉन्ड तोड़ के नेगेटिव लाए होंगे। तो यहां का जो नेगेटिव है ये sp2 पे है, जबकि नॉर्मल प्रोपेन में ये sp3 पर होगा और sp2 carbon पर sp3 से ज्यादा स्टेबिलिटी आएगी। एक लास्ट क्वेश्चन आपसे और पूछता हूं और उसके बाद इसको स्टॉप करता हूं। एक सोच के बताओ जरा, देखते हैं अब, अब तक अगर आपको समझ आया है। C triple bond C minus और NH2 माइनस में कौन ज्यादा स्टेबल है? दिमाग लगाओ, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, इवन एक फाइव स्टार कॉन्सेप्ट कह सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। बताओ, C triple bond C minus और NH2 माइनस, कार्बन पर नेगेटिव और नाइट्रोजन पर नेगेटिव, कौन ज्यादा स्टेबल है?
लगाइए दिमाग, सोचिए और बताइए। तो मुझे लगता है carbon पर। अब कोई बताएगा मैंने ऐसा क्यों लिखा है? कोई मुझे बताएगा कि ऐसा मैंने क्यों लिखा है? बोलो। इसलिए क्योंकि sp हाइब्रिडाइज्ड carbon की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से ज्यादा होती है, क्योंकि sp हाइब्रिडाइज्ड carbon नाइट्रोजन से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो एक बात और बता दो, carbon ट्रिपल बॉन्ड carbon, बड़े अच्छे अच्छे पॉइंट हैं और बस लास्ट है इस लेक्चर का। जरा बताओ इसमें कौन ज्यादा स्टेबल है? पहले वाले में carbon पर नेगेटिव, कोई रेजोनेंस नहीं, दूसरे में भी carbon पर नेगेटिव विद रेजोनेंस। सोचो कौन है ज्यादा स्टेबल? तो मैं फिर बोल रहा हूं ए, क्योंकि एक्चुअल में ये carbon है ही नहीं, ये तो नाइट्रोजन से ज्यादा ताकतवर है। एक्चुअल में ये carbon है ही नहीं, नाइट्रोजन से ज्यादा ताकतवर है। और अगर यहां नाइट्रोजन के बराबर या उससे बड़ा एटम है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, ना कि रेजोनेंस। भाई अभी क्या बात हुई है कि अगर डिफरेंट एटम पर नेगेटिव है तो सीक्वेंस रूल नहीं लगाने हैं जो Carbanion में लगते हैं। तो यहां चूँकि नाइट्रोजन से भी ज्यादा ताकतवर है तो रेजोनेंस हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं रह गया। तो जाते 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 मैंने तुम्हें ये दो बड़े यूजफुल पॉइंट बताए हैं, रिएक्शन मैकेनिज्म में बहुत काम में आएगा। तो एक बार ओके करो फाइनली, तो मैं क्लास को फिर स्टॉप करता हूं यहां पर, और अगली क्लास में हम एसिड बेस थ्योरी की तरफ आगे चलेंगे, एसिड बेस कॉन्सेप्ट्स की तरफ। तो फर्स्ट केस में इसलिए ये स्टेबल था क्योंकि ट्रिपल बॉन्डेड carbon नाइट्रोजन से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, और यहां ये इसलिए ज्यादा स्टेबल है क्योंकि ये carbon है ही नहीं, बेसिकली नाइट्रोजन है, और वहां पर उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। ओके, तो चलो फिर नेक्स्ट टाइम बात करेंगे, एंड होप कि इस पूरे लेक्चर से आप Carbanion की स्टेबिलिटी को लेकर आप कॉन्फिडेंट होंगे।